जो चुपी को भाशन में बदल दे उसे दारू कहते हैं और जो भाशन को चुपी में बदल दे उसे महरारू कहते हैं साली अगर थोड़ी सी भी सुन्दर निकल जाए तो ससुर जी को देखके लगता है कि जब तुम्हारे घर में रजगुल्ला था तो मुझे दही बड़ा क्यों दिया आजकल लड़के चांद सी दूलन ढूटते ढूटते अरे उनके सर में खुद का चांद निकल आता है मौसम विबाग का करमचारी गिरफतार रोज बरसात की भविस बाड़ी करके पतनी से पकोड़े बनवाता था ए बार इसकी बॉंद गिर गए लाइट काट लो लाइट हलो सर मैं बिजली विबाग की तरफ से जय बात कर रहा हूं का मज़ने मैं रे लाइट काट ली तुने तो जब आई बहुत दिकत हो यह तेरे बोतल चल लाई है करंट की यह बड़ी अगला इट आदमी मेरा मतलब है के हमारे यह बारिस हो रही है इसलिए लेट की तारह कट गई बहुत बड़ीया तेरे हिया बिलेड बरस रहे बारिस में हवा चलने की वज़े से लेट की तारह तूड़ गई तो मैं तो यार बाइबू पता है गर में कितो खर्चा है। इस टेम पैसा नहीं है। हम कुछ नहीं जानते हैं हमें चाहिए दो ब्च्च यह है if थे लेता है इक इंसान एक किभनिनिक बेचिने एक किभन बेचने की सब्सक्तिय। अरे औरते सब कुछ कंट्रोल कर सकती हैं पर अगर कोई बात उनसे कह दो कि ये बात किसी को बताना नहीं तो वो बिना किसी को बताए अपने आपको कंट्रोल नहीं कर सकती अरे बच्चों से कही जाना कि ये काम ना करें यार कभी जिंदगी में देख लो तुँ हलो नमशकार सर मैं इपकार कंपणी की तरफ से जैब बात कर रहा हूँ क्या मदद कर सकता हूं आपकी अरे जैब अरे बेगम जैब को लग गया फून का हल है बेचा अरе हम ya company की तरफ से जैब बाद कर रहे हैं अरे हमको पता है तुम company में क्यों हो काम कैसा चल ला अरे तुम समझ का आए नहीन रहे हो हम in kaat company की तरफ से जैब बाद कर रहे है अरे मकर तुम तो building company में थे तुमने कानी कई से बदल ली और हमको बताया भी नहीं जरा अरे बो जैब और होगा और हम जैब और हैं अजे बेगम सुननाई जैब से जैब बदल गिया आज वह बंदर काड़रो तुम पूरे एग्ये में पहले सुनतो लो हमारी बात एगी का हो गया जैब को अहे आंटिया आपके जैब को कुछ नहीं हुआ है अरे हमने कहा था सेहर ना जाने दो इसको भीड में लौट कोट हो गया यह बड़े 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 प्रिशी